गुड इवनिंग एवरीवन, सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ramgarh_educare में। डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं दोस्तों डीएवी की ओर से जो वैकेंसी आई है टीचिंग और नॉन टीचिंग के लिए, कंप्लीट प्रोसेस जानेंगे, कैसे आवेदन होता है, क्या योग्यता रहती है, सिलेक्शन कैसे होता है, सैलरी क्या होती है, उसके बाद में सिलेबस एग्जाम पैटर्न कितने फेज में होते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो जो डाउट्स हैं, जो कन्फ्यूज़न है वो रह ही जाएंगी। तो बिना स्किप हुए लास्ट तक आप देखें, सारे डाउट्स अगर क्लियर आपको करने हैं तो। तो डीएवी पब्लिक स्कूल जो है दोस्तों ऑल ओवर इंडिया में है, ऑल ओवर इंडिया में है। उसके बाद स्टेट वाइज बांटा गया है। अब स्टेट के अंदर में, हर स्टेट के अंदर में जोन वाइज बांट दिया गया। जैसे यहाँ पर झारखंड है, झारखंड का जोन देखिए A B C D E F area के अकॉर्डिंग जे तक यहाँ पर जोन बांट दिया गया है। और सभी जोन्स में मान के चलिए जोन ए है, जोन बी है, सभी जोन्स में इस एरिया में जितने भी डीएवी कॉलेज स्कूल्स हैं ये जोन ए के अंदर आएंगे, बी के अंदर आएंगे, सी के अंदर आएंगे। लेकिन जितने भी स्कूल्स हैं ऑल ओवर इंडिया की बात करें, सभी में जो सिलेक्शन प्रोसेस है, बहाली की जो प्रक्रिया है, बिल्कुल सेम रहेगी। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे साथियों आवेदन की जो तिथि है, यहाँ पर वैकेंसी डिटेल हम लोग डिस्कस करेंगे। आवेदन की जो तिथि है दोस्तों 15/10/2024 से लेकर 5/11/2024 तक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन ऑफलाइन होगा और ये फॉर्म कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, फॉर्म मेरे पास भी है, मैं भी शेयर करूँगा। तो ये जो फॉर्म है, आवेदन का जो फॉर्म है उसको फिल करना है और एक ही पोस्ट के लिए आवेदन करना है एक कैंडिडेट को। टीजीटी, पीजीटी या फिर पीआरटी या फिर नर्सरी के लिए अलग-अलग पोस्ट पे आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। आप किसी एक ही सब्जेक्ट पर, एक ही पोस्ट पर आवेदन कर पाएंगे। थोड़ा सा यहाँ पर मैं जानकारी के लिए, ताकि ज़्यादा समझ में आए आपको, चीज़ें क्लियर हो। यहाँ पर देखिए झारखंड में देखिए यहाँ पर अलग-अलग जोन है, जैसे कि झारखंड का जोन ए है तो ये डीएवी पब्लिक स्कूल है, यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर और ये ऑफिशियल वेबसाइट है जोन ए का। और इधर आएंगे तो जोन ए का जो यहाँ पर स्कूल है, सेंटर है, जहाँ पर आपको एप्लीकेशन सबमिट करना है, तो ये जो DAV public school PSNIT Adityapur है, डीएवी दुगदा बोकारो है, तो ये दोनों सेंटर्स में आप अपना आवेदन जमा कर सकते हैं। आवेदन इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर भी यहाँ पर मिल जाएगा, या जो ये स्कूल्स हैं इनके अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिल जाएगा। मैं भी शेयर कर दूंगा। सारे फॉर्म ऑलमोस्ट सेम रहते हैं, सिर्फ स्कूल का नाम चेंज होता है, बाकी फॉर्म सारे सेम होते हैं। तो ये अगर आप डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट स्कूल विजिट करेंगे। ये जो आपके सेंटर दिखा रहे हैं एप्लीकेशन सबमिशन के सेंटर, डायरेक्ट स्कूल विजिट कीजिएगा तो वहाँ भी आपको फॉर्म मिल जाएगा। ऑफलाइन फॉर्म फिल करना है, डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं, उसके बाद सबमिट करने हैं।
देखिए यहाँ पर जोन वाइज है और जोन के अंदर में कौन कौन से डीएवी कॉलेज हैं। जैसे हमारा और यहाँ पर रामगढ़ से बिलोंग करते हैं तो ये डीएवी पब्लिक स्कूल, यहाँ कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह दिया है। इसमें जो सेंटर्स हैं DAV PSCCL Rajrappa project Ara Kuju Ramgarh, उसके बाद इसके अंदर में जितने भी डीएवी स्कूल्स हैं जोन के अंदर में सभी यहाँ पर डिटेल में दिए हुए हैं। अब ये हर स्टेट के लिए सेम चीज़ है, तो बाकी यहाँ पर डिटेल में डिस्कशन नहीं करना। सारे सब्जेक्ट्स के लिए यहाँ पर नर्सरी, नर्सरी पे भी वैकेंसीज हैं, टीजीटी पे वैकेंसी है, पीआरटी पे वैकेंसी हैं और जो नॉन टीचिंग स्टाफ्स हैं उनके लिए भी हैं। तो उनका जो योग्यता क्या होना चाहिए वो सारी चीज़ें अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। चलिए, तो यहाँ पर स्टेज पहले थोड़ा सा आपको ब्रीफ में समझा देते हैं ताकि अगर इच्छा ना हो तो आप यहीं से वापस लौट सकते हैं। सबसे पहले ये फॉर्म आप ऑफलाइन फिल कीजिएगा और फिल कैसे कीजिएगा, डायरेक्ट आपको ऑफलाइन स्कूल जाना होगा, जो सेंटर है आपका, जिस जोन में बिलोंग करते हैं या फिर किसी भी जोन में अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ से। फॉर्म कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा वो भी मैंने बता दिया। उसके बाद में आपका आयोजन होता है सीबीटी एग्ज़ाम। ये एग्ज़ाम होता है। सबसे यहाँ पर जो अच्छी बात नहीं है वो है इसका जो सिलेबस है कभी जारी नहीं किया जाता है, ना ही एग्ज़ाम पैटर्न बताया जाता है आपको, ना ही दोस्तों number of vacancies, number of vacancies, कितने वैकेंसी हैं, कितनी रिक्तियां हैं, किस स्कूल में, किस जोन में कितने वैकेंसी हैं, ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी बताई नहीं जाती हैं, जो कि बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अब हर साल प्रत्येक वर्ष डीएवी और एसबीएम यहाँ पर कितना वैकेंसी जनरेट कर रहा है, सो इतने आवेदन मिल रहे हैं। मुझे लगता है ये डायरेक्ट पैसा कमाने का तरीका, दो चार वैकेंसीज भी है तो पूरे यहाँ पर हज़ारों की संख्या में आवेदन जा रहे हैं। ठीक है, तो ये जो पहले ऑफलाइन आवेदन आप करेंगे, अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको सीबीटी एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा। सीबीटी एग्ज़ाम के बाद में सीबीटी एग्ज़ाम अगर आप पास करते हैं तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा कि हाँ आपने सीबीटी पास करा है। अगर पहले सीबीटी पास किए हुए 2024 में तो वो भी वैलिड है, डायरेक्ट आप जा सकते हैं डेमो के लिए और डेमो के लिए और इंटरव्यू के लिए। तो तीन स्टेजेस हैं यहाँ पर, और फाइनल सिलेक्शन जो आपका होगा वो डेमो और इंटरव्यू के आधार पर ही होगा। ठीक है, तो डेमो और इंटरव्यू जो पैनल होगा इसी के आधार पर फाइनल सिलेक्शन होगा। पहले ऑफलाइन सबमिट कीजिए फॉर्म, उसके बाद सीबीटी एग्ज़ाम दीजिए, उसके बाद डायरेक्ट आपको डेमो इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा। जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है या मेल आईडी है उसमें आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा।
सिलेबस अब टीजीटी पीजीटी का जो रहता है आप लोग उसी को फॉलो करना है, जो अदर एग्जाम्स होते हैं जैसे केवीएस हो गया, एनवीएस हो गया। और यहाँ पर जो होते हैं दोस्तों थियोरेटिकल क्वेश्चन भी होते हैं, थियोरेटिकल क्वेश्चन होते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपके एमसीक्यू या ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन है। आप जिस तरह से अलेवेंथ ट्वेल्थ में एग्जाम देते हैं उस तरह का आपका पैटर्न रहेगा। पहला पेपर तो हिंदी इंग्लिश क्वालिफाइंग रहता है तो वो तो आसानी से कर लीजिएगा, लेकिन यहाँ पर थियोरेटिकल क्वेश्चन आपको थियरी लिखना होता है एग्जाम में, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर लास्ट डेट आपने देखा। अभी बात करते हैं योग्यता की, उसके बाद आपको आवेदन का फॉर्म दिखाएंगे कैसे फिलअप करना है। और एक चीज़ मैं बता दूं, आप गूगल पे डायरेक्ट सर्च करेंगे ये जो वेबसाइट है तो वहाँ से आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, या फिर डायरेक्ट आप स्कूल विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी सेंटर हैं जोन वाइज, आप चाहे झारखंड से हैं, बिहार हैं, वेस्ट बंगाल से हैं, कहीं से भी हैं, आपके अपने एरिया का जो स्कूल है उसका जो वेबसाइट है वहाँ विजिट करेंगे तो आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। वो कोई बड़ी बात नहीं है, मैं भी शेयर कर दूंगा, तो उसको भी आप प्रिंट आउट कर सकते हैं। और इतना भी नहीं करना तो आप डायरेक्ट स्कूल जाइए, डॉक्यूमेंट्स लेते हुए फॉर्म वहाँ मिल जाएगा, सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए, जो महत्वपूर्ण है योग्यता, कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं उस पर चर्चा कर लेते हैं। उसके बाद जो फॉर्म है उसको भी हम दिखाते हैं कैसे आपको फिल करना है। ये देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फॉर सीबीटी 2025, ठीक है। कोई भी जोन का हो, डीबीए डीएवी का है तो सबके लिए सेम ही होगा भाई। अब यहाँ पर देखिए फ्रेशर को साफ-साफ यहाँ पर मना किया गया कि फ्रेशर नॉट अलाउड, लेकिन फ्रेशर भी अप्लाई करते हैं। फ्रेशर भी अगर एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्मेंस कर जाते हैं तो उनको भी रख लिया जाता है, कम सैलरी थोड़ा दिया जाता है लेकिन रख लिया जाता है। उसके बाद में फिर एक्सपीरियंस्ड हो जाते हैं तो फिर सैलरी बढ़ाया जाता है। तो फ्रेशर भी आप आवेदन कर सकते हैं अगर इच्छुक हैं तो। चलिए यहाँ पर पहले पोस्ट पीजीटी की बात करते हैं। पीजीटी में ये जो सब्जेक्ट्स आप देख रहे हैं, अब इतना पढ़ेंगे तो आप लोग बोर होइएगा। तो सब्जेक्ट्स ये जो दिख रहे हैं सारे इनके वैकेंसीज हैं। अभी इनका पीजीटी प्लस टू टीचर के लिए क्या यहाँ पर योग्यता होनी चाहिए, देखिए पीजी आपका 50% होना चाहिए, कोई भी यूनिवर्सिटी जो यूजीसी से, यूजीसी से रिकॉग्नाइज्ड है और एनसीटीई द्वारा रिकॉग्नाइज्ड है। अगर फिजिकल एजुकेशन एमपीएड किए हुए हैं यूजीसी से तो आप फिजिकल टीचर बन सकते हैं। पेंटिंग के लिए एमएफए या फिर एमबीए अगर किए हुए हैं तो पीजीटी में आप शिक्षक बन सकते हैं। तो यहाँ पर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में 50%, साथ ही साथ आपको बीएड की डिग्री चाहिए। ये आपका हो गया पीजीटी के लिए। बात करेंगे टीजीटी के लिए, तो टीजीटी में यहाँ पर देखेंगे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन है आपका 50% अंकों के साथ में, साथ ही साथ अगर आप बीएड किए हुए हैं कहीं से तो अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर टीजीटी के लिए देखिए सीटेट या स्टेट भी क्वालिफाइड होना चाहिए भाई, तभी आप अप्लाई करोगे।
नहीं तो फिर बेकार होगा। कंप्यूटर साइंस टीचर के लिए यहाँ पर M C A, M S C, M tech, B C A, B S C, B tech, computer science and B Ed from N C T E recognised college. Music dance के लिए भी नीचे है, पेंटिंग के लिए और फिजिकल एजुकेशन के लिए भी यहाँ पर योग्यता लिख रखा है इन्होंने। अभी नीचे यहाँ पर मैं दिखाया ही नहीं हूँ। पीजीटी के लिए यहाँ पर देखेंगे at least five years of teaching experience in senior secondary classes. CBSE या फिर आईसीएसई स्कूल में अगर आप पढ़ाए हैं या फिर गवर्नमेंट एडेड स्कूल में पढ़ाए हैं, गवर्नमेंट स्कूल में पाँच साल का अनुभव है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं, इनको भी एक्सेप्ट किया जाता है फॉर्म को, आप एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं, ये मैं मेंशन कर रहा हूँ बार बार। टीजीटी में देखें यहाँ पर तीन साल का टीचिंग एक्सपीरियंस माना है, लेकिन फ्रेशर भी आप आवेदन कर सकते हैं, एक्सेप्ट कर लिया जाएगा फॉर्म। बाकी यहाँ पर आगे देखेंगे पीआरटी के लिए, पीआरटी के लिए यहाँ पर देखिए साथियों, आप पोस्ट ग्रेजुएशन या ग्रेजुएशन किए हुए हैं या फिर ट्वेल्थ किए हुए हैं, फिफ्टी परसेंट मार्क्स है, साथ ही साथ बीएड है या फिर जेबीटी है, एनसीटी अप्रूव्ड कॉलेज से सीटेट एस्टेट है, तो फिर आप पीआरटी के लिए एलिजिबल हैं। म्यूज़िक या डांस का टीचर बनना है आपको पीआरटी में तो पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए या फिर ग्रेजुएशन होना चाहिए म्यूज़िक में from UGC recognised university. Painting के लिए भी वैसे ही है, physical education, library and information science के लिए भी है, वेलनेस टीचर काउंसलर के लिए भी आपने देखा। आगे यहाँ पर देखेंगे नर्सरी या फिर बाल वाटिका प्री प्राइमरी टीचर के लिए, इसमें सिर्फ फीमेल आवेदन कर सकते हैं, सिर्फ फीमेल आवेदन कर सकते हैं नर्सरी के लिए। ग्रेजुएशन में कम से कम पचास प्रतिशत अंक होने चाहिए from UGC recognise university with valid NTT two years from a NCTE recognise institute, या फिर बीएड अगर आप किए हैं फोर इयर्स वाला इंटीग्रेटेड या डीएलएड किए हैं दो साल का, या फिर ग्रेजुएट्स हैं विद जेबीटी टू इयर्स, और इसमें भी आपको सीटेट या स्टेट चाहिए भाई तभी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में इधर जो नॉन टीचिंग पोस्ट हैं उनके लिए यहाँ पर है, जैसे मिनिस्ट्रियल नॉन टीचिंग स्टाफ्स हैं इनके लिए है इधर। उसके बाद में एलडीसी अकाउंटेंट्स का है, यूडीसी है, तो ये मैं शेयर करूँगा तो वहाँ से आप ज़रूर देख लीजिएगा। नोट में देख लीजिए, proficiency in written and verbal communication in English and ICT skill भी होना चाहिए सभी पोस्ट के लिए, मतलब इंग्लिश अच्छा खासा आपका आना चाहिए, इंग्लिश मीडियम स्कूल है तो, साथ ही साथ कंप्यूटर नॉलेज आपको होना चाहिए। Contractual appointments of teachers may also be considered without state और सीटेट। सैलरी सेवेंथ पे दिया जाएगा, commission as applicable in the concern school for regular appointments only. जो रेगुलर, रेगुलर अपॉइंट किए जाएंगे उनको सेवेंथ पे का यहाँ पर मिलेगा सैलरी।
Age must below thirty five years as on thirty first, यानी कि इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस तक आपका एज जो है थर्टी फाइव होना चाहिए। However relaxation in up to maximum five years may be given to the candidates having experience of teaching in an affiliated C B S E I C S C government teacher. अगर आप टीचर पहले से हैं, एक्सपीरियंस है, अनुभवी हैं पाँच साल के, तो पाँच साल का आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। यहाँ पर अगर पहले से पढ़ा रहे हैं आप तो आपको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। तो ये बात हो गई योग्यता की। पहले योग्यता तो ऐसा नहीं था, यहाँ पर एज लिमिट जो है पचपन, पचास पचपन साल का था, अभी तो यहाँ पर पैंतीस देख रहे हैं। चलिए आगे दिखाते हैं आपको फॉर्म। तो ये जो फॉर्म है आपको मैं बार-बार बोल रहा हूँ, स्कूल्स में भी जाइएगा, जिस जोन से आवेदन कर रहे हैं वहाँ पे जोन का जो सेंटर है वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। सभी फॉर्म एक जैसे ही रहेंगे, सिर्फ यहाँ पर जोन जो है वो चेंज मिलेगा आपको, जिस जोन से अप्लाई करेंगे वो जोन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, बाकी सब सेम रहेंगे। तो यहाँ पर स्कूल जो सेंटर में आप सबमिट कर रहे हैं उसका नाम, contact number, email ID, website, आपको वेबसाइट तो मैंने शुरू में ही दिखाया आपको, और सभी स्कूल्स के अपने अपने वेबसाइट है, आप गूगल से चेकआउट कर सकते हैं, या जो सेंटर जिनको बनाया गया है उनका भी ऑफिशियल वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए टीचिंग पोस्ट है, please mention post applied for, किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उसको यहाँ पर जैसे पीजीटी अप्लाई कर रहे हैं तो पीजीटी लिखिए, नॉन टीचिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो नॉन टीचिंग वाला पोस्ट यहाँ पर आप लिख सकते हैं। पर्सनल इंफॉर्मेशन में यहाँ पर नाम, लास्ट नाम, पिताजी, माताजी, नेशनलिटी, ये सब तो आप भर ही सकते हैं, कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर ये तो येस करना ही होगा आपको। लैंग्वेज स्पोकन हिंदी इंग्लिश आप कर सकते हैं, इंग्लिश हिंदी। उसके बाद जो एक्सपीरियंस है उसको भी यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हैं। When worked, since when working, तो कब से आप काम कर रहे हैं, कितना साल का अनुभव है। नहीं है अगर अनुभव तो इसमें आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं, खाली भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब किस स्कूल में आप पढ़ा रहे थे, कब पढ़ा रहे थे, वो यहाँ मेंशन कर सकते हैं। बाकी नहीं किए हुए हैं भैया, एक्सपीरियंस नहीं है तो उसको छोड़ेंगे। नीचे एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस है, तो यहाँ पर आपने टेंथ कहाँ से किया, ट्वेल्थ कहाँ से किया, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन कहाँ किया, यहाँ बीएड एड कीजिएगा तो बीएड आप ऐड कर सकते हैं। और भी एक्स्ट्रा कोई आपका डिग्री है तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। कंप्यूटर अगर किए हुए हैं तो इधर कहाँ से किए हैं, कितने परसेंटेज हुए हैं, ये सारी चीज़ें इधर आप मेंशन कर सकते हैं। एम एड बी एड अगर किए हुए हैं तो इनका भी इधर दिया हुआ है प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस में, ठीक है।
उसके बाद में ये फॉर्म जो है, इस फॉर्म के साथ में जितने भी आपके एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स हैं जो आपने ऊपर मेंशन किया फॉर्म में फिल करते समय, सभी के जेरोक्स कॉपी आपको अटैच करने हैं। प्रोफेशनल सर्टिफिकेट्स भी अगर एक्सपीरियंस लेटर आपके पास है तो आप अटैच कर सकते हैं। बाकी आईडी प्रूफ में आधार, पासपोर्ट या कोई भी आप टू फोटोग्राफ साथ में और डिक्लेरेशन करना है, अटैच करके सीधा सबमिट कर देना है। एग्ज़ाम डेट वगैरह आगे जो भी है, मेरे पास बहुत सारे जोन के फॉर्म है तो सभी जोन के फॉर्म सेम ही है, तो सबको अलग-अलग दिखाने का कोई फ़ायदा नहीं है। डी का है झारखंड का, अब ये बिहार का रहेगा तो यहाँ बिहार रहेगा, उसमें भी A B C D E F zone जो है सभी में है। बाकी किसी भी तरह का दिक्कत या कन्फ्यूज़न रहता है, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हुआ क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं बताने को, क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है वो भी बताना रह गया है, तो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है, तो यहाँ तक वीडियो को देख लिए हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अगले अपडेट के साथ में। धन्यवाद, जोहार।